नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है। अगर मैं आपसे सवाल पूछूं कि आपके पास अगर 14 से 18 लाख रुपए हो, उसमें असली Rugged SUV और साथ के साथ रिलायबल और जिस पे अंधा भरोसा किया जा सके, और दूसरी कंडीशन ये है कि वो असली एसयूवी होनी चाहिए, आजकल की जो फ्रंट व्हील ड्राइव एसयूवी है वो नहीं होनी चाहिए, तो कौन सा ऑप्शन है आपके पास इस प्राइस रेंज में 14 से 18 लाख तक की रेंज में? मुझे लगता है कि आप लोग जवाब दोगे वो है scorpio classic. वैसे मैंने आपको वॉक अराउंड वीडियो दिया था इस गाड़ी का, वो आप आई बटन में जाकर देख सकते हैं। इसमें बात करेंगे कि ये गाड़ी एक्चुअल में चलने की कैसी है और अभी के टाइम पे इसको कंसिडर कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं। इसको रीलॉन्च करने का जो कारण है, मुझे क्या लगता है मैं आपको बताता हूं। इस एसयूवी ने अपने कस्टमर का टेस्ट ऐसे बदला है कि अब उसको कोई रिप्लेस कर ही नहीं सकता, और साथ के साथ जो इसकी पर्सनैलिटी है और जो रोड प्रेजेंस है उसको भी कोई और रिप्लेस नहीं कर सकता, भले ही वो scorpio n क्यों ना हो। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो इसका हैसल फ्री ownership Experience रहता है उसका कोई जवाब नहीं है। और साथ के साथ ये एक फुल साइज एसयूवी है, बट इसमें 4x4 का ऑप्शन नहीं आता, लेकिन फिर भी ये गाड़ी काफी कैपेबल है अगर आपकी जो रनिंग है खराब रास्तों में है। ये तो थी कॉमन सी बातें, वो लगभग आप सभी को पता है। अब बात करते हैं कि आज की तारीख में ये गाड़ी लेने लायक है या फिर नहीं है, क्योंकि आपका मोटा पैसा जाने वाला है। और साथ के साथ ये भी बताऊंगा कि जो इसमें इंप्रूवमेंट हुए हैं इंजन के, सस्पेंशन के, उसके बाद ये गाड़ी चलने में कैसी है। तो चलिए अब इसको चला कर देखते हैं। वैसे scorpio n चलाने का आदी हूँ तो ये गाड़ी उतनी ज़्यादा ऊंची नहीं है उसके बराबर, आराम से मैं बैठ जा रहा हूँ। लेकिन एक कमी मेरे को इसमें सबसे ज़्यादा पता है क्या लगती है, जब भी मैं इस गाड़ी में बैठता हूँ और दरवाज़ा बंद करता हूँ, दरवाज़ा मुझे धक्का देता है उधर को जा, क्योंकि ये आप मेरी थाइस देखिए, ये डोर पैनल में लगी हुई है। और प्रैक्टिकलिटी के मामले में तो ये scorpio वैसी है जैसे पहले आती थी, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं करे और इसमें पॉसिबल भी नहीं है, पुराना प्लेटफॉर्म है, पुराना डिज़ाइन है और आप लोगों के प्यार की वजह से ये दोबारा आई है। बाकी प्रैक्टिकलिटी के मामले में कुछ नहीं। पीछे आप जो कप होल्डर है वो देखिए आप, इसमें तो खैर बोतल जाएगी नहीं, लेकिन ये कुछ ग्लास वगैरह रखेंगे इसमें तो गिर जाएगा उसमें से मटेरियल। तो अब इसको चलाते हैं, दोबारा से इसने धक्का दिया मुझे। और अच्छी बात यह है कि पहले की तरह उतनी ज़्यादा हिलती नहीं है ये गाड़ी, और इसका जो गियर लीवर है वो बिल्कुल शांत रहता है। और एक और चीज़ बता दूं मैं आपको चलने से पहले, ये जो म्यूज़िक सिस्टम है उतना खास नहीं है। अगर आप इसका बेस वेरिएंट लेते हैं तो मुझे ज़्यादा वो सेंसिबल लग रहा है, पता नहीं क्यों, क्योंकि आप अपने हिसाब से अच्छा म्यूज़िक सिस्टम लगा सकते हैं, अच्छे अलॉयज लगा सकते हैं, अच्छा टायर का साइज़ लगा सकते हैं, और इसमें ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल आता है, ये अच्छी बात है। पहले के कंपैरिजन में NVH काफ़ी कम हो गए हैं इस गाड़ी के, जो कि काफ़ी अच्छी बात है।
अब चलाने में थोड़ा सा रिलैक्स महसूस होता है इस गाड़ी को। और सीटिंग पोजीशन काफ़ी ज़बरदस्त है, कमांडिंग पोजीशन है, बोनट आखिरी कोने तक दिखाई देता है, पीछे का व्यू काफ़ी अच्छा है और पीछे जो विंडशील्ड है उसका भी व्यू काफ़ी अच्छा है। अब इसको चलाते हैं। और स्टीयरिंग इसका हाइड्रोलिक है, पहले के कंपैरिजन में कहते हैं कि थोड़ा सा लाइट करा है, लेकिन मुझे अभी भी इसमें काफ़ी वेट है और <laughs> वेट है इसमें और फील भी आती है। ऐसा नहीं है कि कोई दिक्कत वाली बात है। जिसको बॉडी ऑन फ्रेम चलाना पसंद है, शुरुआत से चलाते हुए आए हैं, तो इसका बिहेवियर जो है आपको काफ़ी अच्छा लगने वाला है। और परफॉर्मेंस के मामले में काफ़ी अच्छी उठती है गाड़ी। 10 bhp कम हुआ है तो उसका जो है कुछ खास असर दिख नहीं रहा है। आपको चलाने में इसको मज़ा आएगा क्योंकि इसका जो पिकअप है काफ़ी अच्छा है। 300 Nm का टॉर्क है और 130 bhp। New generation mHawk engine है जो कि काफ़ी साइलेंट है और काफ़ी रिफाइन भी है, वो मैं आपको बता चुका हूँ। और मैं गाड़ी चला रहा हूँ तो गियर बॉक्स में, गियर लीवर में कोई भी वाइब्रेशन नहीं है, जो कि पुरानी वाली scorpio में होती थी। उसके थ्रो काफ़ी लंबे होते थे और थोड़ा पुरानी scorpio में क्या होता था, जो गियर लीवर है अगर आप पांचवें गियर में चला रहे हैं तो आपके पैर में लगता था। इसमें ऐसा कुछ नहीं है। अच्छी बात क्या है, दूसरे गियर में भी ये गाड़ी बड़े प्यार से उठ जाती है। अब थोड़ी सी ख़राब सड़क है ये, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसके जो सस्पेंशन है वो भी इम्प्रूव करे हैं। अब जो पहले बॉडी रोल आपको मिलता था और जो स्ट्रेट लाइन अगर आप गाड़ी को चलाते थे थोड़ा बहुत हिलती थी, वो अब इसमें नहीं है। हिलती है लेकिन बहुत कम हुआ है। कहने का मतलब है एक स्ट्रेट लाइन में आप इसको एक अच्छी स्पीड में चला सकते हैं बिना डरे। और ब्रेकिंग में भी बहुत इंप्रूवमेंट आया है, लेकिन नोज डाइव अभी भी ये कर रही है क्योंकि सस्पेंशन थोड़ा सा कंफर्टेबल साइड में रखे हैं, थोड़े से सॉफ्ट हैं, तो ट्रैवल करते हैं जब आप ब्रेक लगाते हैं तो आगे से जो गाड़ी थोड़ा सा दबती है। और यही जो नेचर है बॉडी ऑन फ्रेम गाड़ी का, वो अच्छा लगता है लोगों को। देखो 6 स्पीड ट्रांसमिशन है इसमें। अगर ये गाड़ी 100 की स्पीड में चलती है तो 2000 और 2100 के आसपास इसके RPM रहते हैं। 6 गियर में काफ़ी रिलैक्स होकर चलती है। और कंपनी का दावा है कि 15% जो है फ्यूल एफिशिएंसी इस गाड़ी की इंक्रीज हुई है जब से नई जनरेशन का एमहॉक इंजन इन्होंने डाला है। और उसका जो वेट है वो भी 50 किलो के आसपास कम है। अभी यहाँ पर जो है सिटी के अंदर मैं इसको ड्राइव करने की कोशिश कर रहा हूँ तो मुझे इतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं हो रही है क्योंकि विजिबिलिटी काफ़ी अच्छी है। और जो क्लच का ट्रैवल है उसमें आपको थोड़ी सी परेशानी होगी, थोड़ा सा ज़्यादा है, मतलब डीप है क्लच, आपको थोड़ा सा यूज टू होना पड़ेगा। और क्लच उतना ज़्यादा लाइट नहीं है और उतना ज़्यादा हार्ड नहीं है, बीच का आप उसको कह सकते हैं। देखो एसी चला है गाड़ी में तो इंजन की आवाज़ बिल्कुल भी नहीं आ रही है, वेंट से जो हवा आ रही है उसकी जो आवाज़ है वो आ रही है। कहने का मतलब है बहुत ज़्यादा रिफाइन किया हुआ है। आइडल कंडीशन में हल्की हल्की मामूली सी वाइब्रेशन होती है जो कि डीजल इंजन में जायज़ है। जैसे हम ब्रेकर से निकल रहे हैं, सस्पेंशन एक दो बार जो है आपको बाउंस कर रहा है, जो कि scorpio n में ये चीज़ नहीं होती, वो बहुत जल्दी सेटल हो जाता है। अगर आपके पास पुरानी scorpio है, आप इसको चलाओगे तो डेफिनेटली आपको जो है ये गाड़ी बहुत ज़्यादा रिफाइन और चलाने में आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। और अगर आपको झूले झूलने का शौक है तो इसमें आपको जो है उतना ज़्यादा मज़ा नहीं आएगा। ये देखिए ना, परफॉर्मेंस, इन गियर एक्सेलरेशन गाड़ी के साइज के हिसाब से, गाड़ी के वेट के हिसाब से अच्छा है। 130 bhp इसमें कम नहीं लग रहा है। तो बात कर लेते हैं फ्यूल एफिशिएंसी की। 3-4 दिन हो गए मुझे इसको चलाते हुए। एक बार मैंने इसका टैंक टू टैंक मेजर करा है और ये बहुत अच्छी फ्यूल एफिशिएंसी देती है। आपको ये सोच के नहीं चलानी है कि मुझे इसमें एवरेज निकालना है, फिर भी ये गाड़ी 13 से 14 किलोमीटर पर लीटर का बड़े प्यार से निकाल के दे देगी। और मैंने जो मेजर किया था उसमें आया 13.5 किलोमीटर पर लीटर और उसमें मिक्स कंडीशन थी, हाईवे और ज़्यादातर उसमें सिटी वगैरह थी और बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक भी था। तो एवरेज के मामले में कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। अगर आप इसको प्यार से चलाते हैं, हाईवे में चलाते हैं, ये 15 का भी एवरेज आपको निकाल के दे देगी। और अब बात करते हैं हाई स्पीड स्टेबिलिटी की। देखो ये बॉडी ऑन फ्रेम है, ग्राउंड क्लियरेंस इन गाड़ियों का ज़्यादा रहता है और इनकी हाइट ज़्यादा रहती है, तो ये इतनी ज़्यादा स्टेबल नहीं होती। और कई लोगों को मैंने देखा है कि ट्रोल करते हैं scorpio की स्टेबिलिटी उतनी अच्छी नहीं है, कैसे हो सकती है आप खुद बताइए। और देखा जाए प्रीवियस जनरेशन से काफ़ी अच्छी हो गई है। मैं इसको 100 की स्पीड में आराम से क्रूज कर सकता हूँ बिना किसी टेंशन के, बिना किसी परेशानी के, और थोड़ी बहुत लेन चेंज कर सकता हूँ। लेकिन इससे ऊपर थोड़ा सा ये गाड़ी रिस्की हो जाती है। 100 की स्पीड में ये गाड़ी छठे गियर में लगभग 2100 RPM के आसपास चलती है, जिसकी वजह से ये हाईवे पे अच्छी फ्यूल एफिशिएंसी भी निकाल कर देती है। अगर आप इस गाड़ी से क्विकली लेन चेंज करना चाहें तो ये आपको डरा देगी, क्योंकि इसमें बॉडी रोल रहता है और ये ऐसे ऐसे झूलती है, तो ये रिकमेंडेड नहीं है। स्ट्रेट लाइन में चलाइए, आपको कभी भी ये निराश नहीं करेगी। और अच्छी बात ये है कि ओवरटेकिंग करना बड़ा आसान है इस गाड़ी में, सफिशिएंट पावर आपको मिलती है। बट ये है कि आपने गाड़ी अपने कंट्रोल में चलानी पड़ेगी। पावर बहुत है और वो फील भी होती है। टर्न्स में ध्यान रखना पड़ेगा इसका, क्योंकि कॉर्नरिंग करना थोड़ा सा इसमें रिस्की हो जाता है तेज स्पीड में। अदरवाइज पावर तो ज़बरदस्त है। अगर आप तेज स्पीड में इस गाड़ी को चला रहे हैं तो आपको थोड़ी बहुत विंड नॉइज सुनाई देगी। एक चीज़ और बताना चाहूँगा, इंजन बड़ा ट्रैक्टेबल है यार इस गाड़ी का। मैं छठे गियर में चल रहा हूँ और स्पीड मेरी 60 से नीचे नीचे है और गाड़ी के RPM आप देख सकते हैं 1000, और यहीं से मैं पैडल प्रेस करूँगा और ये यहीं से उठने लग जाएगी। ये चीज़ काफ़ी अच्छी लगती है, जिसकी वजह से आपको सिटी के अंदर फ्रीक्वेंट गियर चेंज नहीं करने पड़ते हैं। दूसरे गियर में उठ जाती है।
अब मैंने एक चीज़ नोटिस करी है कि जैसे जो नॉर्मली गाड़ियाँ होती है ना, जिस गियर में चलती है सिटीज में, इसमें आप एक गियर ऊपर भी चलाओगे ना इसको कुछ फर्क नहीं पड़ता, ये आराम से चलती है बिना इंजन नॉकिंग के, बिना इंजन में स्ट्रेस दिए। बट एक और चीज मैंने ऑब्जर्व करी है कि इसकी जो सीटें हैं काफी कंफर्टेबल है, स्पेशली जो आगे की दो हैं, और इसमें जो है पीछे कैप्टन सीट दी हुई है सेकंड रो में, और उनका जो अंडर थाई सपोर्ट है वो काफी अच्छा है मेरे जैसे बंदों के लिए भी, और प्रॉपर कंफर्ट मिलता है उसमें। और ये चीज ना मुझे scorpio n में नहीं मिल पाती। एक तो उसका जो अपहोल्स्ट्री है वो लेदराइट है, तो फैब्रिक जैसा कुशन उसमें नहीं मिल पाता है, फैब्रिक जैसा कंफर्ट नहीं मिल पाता, लेकिन इसमें कंफर्ट आपको पूरा मिलेगा इन सीटों में। हर एक सीट में अपना एक जो है आपको आर्मरेस्ट मिलेगा, जिसमें आप अपना जो है हाथ को रख के कंफर्टेबल जर्नी कर सकते हैं। देखिए इस गाड़ी में इंप्रूवमेंट तो हुए हैं, अच्छे खासे हुए हैं अगर हम इसकी पिछली जनरेशन से इसका कंपेरिजन करें। अब बात करते हैं कंक्लूजन की, किन लोगों को ये गाड़ी लेनी चाहिए। अब जिन लोगों के कामकाज कुछ इस टाइप के हैं जिसमें कि इस टाइप की गाड़ी यानी कि बॉडी ऑन फ्रेम रगड गाड़ी ही खप सकती है, उन लोगों के लिए काफी बढ़िया गाड़ी है और पहले से ज्यादा कंफर्टेबल भी हो गई है। और बोलेरो बोलेरो नियो के जो कस्टमर हैं उनको थोड़ा सा और अच्छा एक्सपीरियंस चाहिए तो उनको ज्यादा पैसे नहीं देने पड़ेंगे। जो आपकी नॉर्मल बोलेरो है उससे लगभग 1.5 लाख के आसपास आपको एक्स्ट्रा देने हैं और आप ले जा सकते हैं अपने घर पर scorpio classic. बोलेरो नियो का जो टॉप वेरिएंट है और जो कि N10 optional आता है वो सेम प्राइस में पड़ेगा इसके जो S variant से, जिसे आप बेस वेरिएंट कहते हैं। तो आपको अच्छा एक्सपीरियंस चाहिए, अच्छा स्पेस चाहिए, अच्छी ड्राइवेबिलिटी चाहिए तो आप इसमें शिफ्ट कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात, आपकी रनिंग ऐसी जगह पे है जहां पर आपकी जो मोनोकॉक या फिर फ्रंट व्हील ड्राइव SUV कुछ टाइम के बाद ही हिल जाती है, तो ऐसी गाड़ी उन रोडों के लिए बनी हुई है और आपको इसमें और ज़्यादा मजा आएगा ख़राब रास्तों में चलाने में। अब बात आती है कि आपकी रनिंग ज़्यादातर हाईवे में है तो आपके पास और भी अच्छे अच्छे ऑप्शन है, जैसे कि अभी जो हाल फिलहाल में आई है scorpio n। अगर आपको फुल साइज SUV चाहिए, बॉडी ऑन फ्रेम और Rugged SUV चाहिए तो scorpio n का ऑप्शन जो है अवेलेबल है। बट बात यहाँ पर यह है कि जो उसके लोअर वेरिएंट है अभी आपको इतनी जल्दी नहीं मिल पाएंगे जितनी जल्दी आपको ये मिल पाएगी। और जो scorpio n है इससे बिल्कुल अलग है, वो एक अलग प्रोडक्ट है जो कि रफ एंड टफ भी है और साथ के साथ हाईवे में आपको जो है ड्राइविंग प्लेजर भी देगी और आपको ज़्यादा आराम भी देगी। आप उसमें लंबी डिस्टेंस ट्रेवल कर सकते हैं इसके कंपैरिजन में। और अभी scorpio n के साथ एक और बात है कि अभी scorpio n ने अपने आप को इस गाड़ी के बराबर प्रूव नहीं किया है, उसको अभी थोड़ा टाइम लगेगा। ये सारी चीज़ें आपको कंसिडर करनी पड़ेगी अगर आप इसमें या फिर scorpio n में कंफ्यूज हैं तो। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा, आपकी जो कंफ्यूजन है वो क्लियर हुई होगी scorpio classic में क्यों जाना है और अगर ये नहीं है तो फिर किस में जाना है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं बहुत जल्द आपसे एक नई वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, ख्याल रखिए अपना, भारत माता की जय।